हेलो नमस्कार, सभी प्यारे बच्चों का स्वागत है BSC PRO CLASSES में। और माफ़ी चाहेंगे आप सभी से कि आपको टाइम से मैं टाइम टेबल के बारे में अपडेट नहीं दे सका, क्योंकि कुछ टेक्निकल एरर आ गया था। यहाँ पे जो अपना लैपटॉप है, कंप्यूटर है, वो ख़राब हो गया था, इस कारण से अपन अपडेट आपको नहीं कर पाए। लेकिन कोई बात नहीं, अपडेट आपको देनी है तो आज की वीडियो में मैं आपको complete BSc 1st year, 2nd year और 3rd ईयर का जो टाइम टेबल है, और वो केवल मैं बताऊंगा राजस्थान यूनिवर्सिटी का, ठीक है। मैं केवल आरयू की बात करूंगा, बाकी के जो बच्चे हैं अपनी कॉलेज की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएंगे और वहां से टाइम टेबल देखेंगे। हालांकि जहां तक मुझे लगता है अभी जो बाकी यूनिवर्सिटी है ना, उनका जो टाइम टेबल है वो शायद रिलीज नहीं हुआ है, लेकिन जैसे रिलीज होगा वैसे तो आपके पास में आ जाएगा। व्हाट्सअप एक ऐसी चीज है, वहां पे तुरंत आपके पास में नोटिफिकेशन आ जाएगा। लेकिन व्हाट्सएप पे आपको पता है भाई फेक भी आते हैं, तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाके ही चेक करो, ठीक है। आज की वीडियो में कंप्लीट बात करें टाइम टेबल के बारे में। इसके अलावा आपको पढ़ाई कैसे करनी है, कुछ और बातें भी मैं आपको बताऊंगा साथ के साथ, जो कि मैं हर एक वीडियो में आपको बताता रहता हूं, तो वो बात भी है, वो टिप्स भी मैं आपके साथ में शेयर करूंगा। और बाकी किसी को डाउट है, कुछ पूछना है किसी भी ईयर के बारे में, फर्स्ट ईयर हो चाहे सेकेंड ईयर चाहे थर्ड ईयर हो, ठीक है, किसी को कुछ पूछना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में अपने कॉन्टैक्ट नंबर दे दूंगा, आप मुझसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो, ठीक है। हालांकि कई बार ऐसा भी होगा कि मैं आपका कॉल नहीं अटेंड कर पाऊंगा, लेकिन कर लेंगे अटेंड, ठीक है भाई, कोशिश करेंगे। और ये अपने मोबाइल नंबर है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ eight three zero six five eight five three one eight, ठीक है। प्यारे बच्चों, टाइम टेबल मैं आपको बताता हूँ। बीएससी ये फर्स्ट ईयर का है, सारे बच्चे ध्यान से समझ लेंगे एक बार। टाइम आपका रहेगा ग्यारह से साढ़े बारह का, ठीक है। टाइम का ध्यान रखना, कई बच्चे टाइम के चक्कर में पिछले साल में पेपर ही देने नहीं गए, ठीक है, वो टाइम का ध्यान रखना, ग्यारह साढ़े बारह और बारह चालीस से एक दस तक, मतलब दस मिनट का जो टाइम आपका है वो आपको मिलेगा। क्यों मिलेगा? मतलब आप रेस्ट कर लो या फिर थोड़ा सा जो अपना नया आप, आपको पेपर मतलब कॉपी मिलेगी उसको आप थोड़ा फिल कर सकते हो, उसके लिए टाइम मिलेगा, जो कि पिछले साल शायद नहीं दिया गया था, ठीक है, इस साल दिया गया है। और अब देखो फर्स्ट ईयर वाले बच्चे हैं, बारह मई को लगेगी आपकी जनरल इंग्लिश की एग्जाम, ठीक है। उसके बाद में काफी गैप है, बारह से सत्रह, सत्रह तारीख को है आपका Math फर्स्ट का और सेकंड का, ठीक है। फिर आपका गैप नहीं है, अट्ठारह तारीख को आपकी जनरल हिंदी है। फिर उसके बाद में उन्नीस तारीख को फिर Math थर्ड है आपका। उसके बाद में फिर इक्कीस तारीख को लगेगा आपका केमिस्ट्री का फर्स्ट एंड सेकंड पेपर है, ठीक है। और यहाँ पे जो अब कई बच्चे भी कहेंगे सर Math थर्ड पेपर है, तो किस टाइम पे लगेगा, बारह चालीस से यहाँ पे लगेगा, ये फिर यहाँ पे लगेगा, ये टाइम रहेगा आपका ग्यारह से ये वाला टाइम, ठीक है। और बाकी आप देख सकते हो फिजिक्स का लगेगा पच्चीस को, दोनों पेपर, और 27 को आपका ये लगेगा। और 30 मई को आपका लगेगा ई एन वी एस का एनवायरनमेंट का, और 4 जून को आप फ्री हो जाओगे। मतलब आप यहाँ पे सेकेंडरी में प्रवेश आपका हो जाएगा अगर आप पास होते हो तो। बाकी कोर्स के बारे में, कोर्स के बारे में भाई कोर्स कैसे अपडेट हुआ है, 50% कैसे हुआ है, वो एक वीडियो आपको आ, मतलब वीडियो सेक्शन मिल जाएगी। आप थोड़ा नीचे जाओगे ना तो आपको नीचे दिख जाएगी एक वीडियो 50% पैटर्न के ऊपर, ठीक है। तो ये तो रहा अपना बीएससी फ़र्स्ट ईयर का टाइम टेबल। सेकेंड ईयर का टाइम टेबल है, इनका टाइम रहेगा तीन से साढ़े चार का और चार चालीस से छह दस का टाइम रहेगा, ठीक है। एग्जाम स्टार्ट हो रही है बीस मई से, पेपर फर्स्ट फिजिक्स का और सेकंड पेपर आपके साथ साथ में होंगे। फिर आपको दो दिन गैप मिलेगा, तेईस तारीख को होगा आपका फिजिक्स थर्ड का। फिर आपका सत्ताईस को पेपर है मैथ का फर्स्ट का और सेकंड का। फिर आपका तीस का पेपर है, ठीक है, अट्ठाईस को और उनतीस छुट्टी है, तीस का फिर आपका मैथ थर्ड का पेपर है। उसके बाद में एक जून से फिर केमिस्ट्री के फर्स्ट एंड सेकंड, और या तीन जून से आपकी केमिस्ट्री थी। तीन जून को आप भी फ्री हो जाओगे, ठीक है। ये अपना है। और टाइम का ध्यान रखना भाई, पार्ट सेकंड तीन से साढ़े चार, फर्स्ट ईयर ग्यारह से साढ़े बारह, ठीक है। अब आते हैं बीएससी 3rd year के ऊपर। बीएससी 3rd year वाले बच्चे थोड़ा ध्यान रखना टाइम का, सात बजे आपकी एग्जाम स्टार्ट हो जाएगी, मतलब एग्जामिनेशन हॉल में आपको जाना पड़ेगा साढ़े छह बजे। साढ़े छह बजे आपको पहुंचना पड़ेगा, साढ़े छह बजे पहुंच जाओ बस सेंटर पे। फिर साढ़े छह बजे के बाद में एंट्री भी लगेगा, टाइम बैठने का टाइम लगेगा, ठीक है। और फर्स्ट दिन रहे ना, फर्स्ट दिन सत्रह मई को, सत्रह मई को तो मान लो कि आपको छह बजे ही पहुंच जाना है, क्योंकि छह बजे ही या मान लो कि आपका वहां पे मतलब इंट्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगा, भाई कहाँ बैठना है क्या करना है सब कुछ, तो छह बजे पहुंच जाओ और टाइम से पहुंचो। फिजिक्स फर्स्ट एंड सेकंड का आपका लगेगा। फिर उन्नीस मई को आपको पेपर सेकंड का, थर्ड का है, ठीक है। फिर तेईस को, वैसे आपने टाइम टेबल देख लिया होगा, ऐसी बात नहीं है, ये आपका टाइम टेबल रहेगा। फर्स्ट ईयर में हिंदी इंग्लिश सब है, लेकिन सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर में नहीं है, क्योंकि वो पिछले साल आपको प्रमोट उसमें कर दिया था। तो प्यारे बच्चों, अगर मैं मान के चलूं, ठीक है, आज आपकी इक्कीस तारीख है, मान के चलूं आपके पास में कितना टाइम है भाई, फर्स्ट ईयर वालों के पास में बहुत कम है, ठीक है, लेकिन मैं इस साल के फर्स्ट ईयर वाले बच्चों की बिल्कुल भी हेल्प नहीं कर पाऊंगा, इसलिए मुझे माफ कर देना, क्योंकि इसका मैटर मेरे पास अवेलेबल नहीं है। मैं बात करता हूं बीएससी सेकेंड ईयर की और BSc 3rd year की, ठीक है। अब बीएससी सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर वाले जो बच्चे हैं उनके पास में ये मान के चलो कि टाइम आपके पास है, वो कितना टाइम है, दस दिन तो ये मानो, ठीक है, और पंद्रह दिन वो मानो, मतलब आपके पास में टोटल पच्चीस दिन पड़े हुए हैं अभी। किसके पास, बीएससी सेकेंड ईयर वाले बच्चों के पास, और बीएससी 3rd year वाले बच्चों के पास मानो तो इतने ही दिन मान लो आप, मतलब पच्चीस दिन आपके पास शेष हैं। इन पच्चीस दिनों में इन 25 दिनों में आप ये मान लो कि अगर जिन बच्चों ने पढ़ाई पहले स्टार्ट कर दी उनके लिए तो बेनिफिट ही बेनिफिट है, उनको तो रिवीजन चल रहा है जैसे मैं करा भी रहा हूँ। लेकिन मान लो कि जो बच्चा अभी जगह है जस्ट टाइम टेबल आते ही, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी हैं जो कि कॉम्पिटिशन लेवल की तैयारी कर रहे हैं, कोई सिविल की कर रहा है, कोई डिफेंस की कर रहा है, पता नहीं बहुत सारी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। अब वो बच्चे भी हैं, उन बच्चों को भी कुछ करना चाहिए, क्योंकि साफ सी बात है एग्जाम में फेल हो जाओगे, ग्रेजुएशन की डिग्री आपके पास में आएगी नहीं तो क्या करोगे फिर, आप कुछ कर ही नहीं सकते। इसलिए अगर ये बच्चे जो हैं जो अभी जगह हैं स्टार्ट अभी मतलब उन्होंने कुछ करा ही नहीं है, अभी मेरे पास आज भी चार पांच बच्चों कॉल आए कि सर हमें सेकेंड ईयर में है, थर्ड ईयर में है, हमने कुछ नहीं पढ़ा, अब क्या करें। तो यहाँ पे मेरे साथ बात कर सकते हो पर्सनली इस नंबर पे, ठीक है। और बीएससी सेकेंड ईयर का कंप्लीट मैटर जो है 50% के हिसाब से यूट्यूब चैनल पे फ्री अवेलेबल है, आप एक बार चेक करो, आपको सब कुछ मिल जाएगा। फिजिक्स का मिल जाएगा, फिजिक्स का थोड़ा कम मिलेगा लेकिन Math का तो आपको प्रॉपर मिल जाएगा। और नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे, जिसका टेलीग्राम चैनल है BSC PRO CLASSES के नाम से टेलीग्राम चैनल अपना अवेलेबल है, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ बीएससी 3rd year का। बीएससी 3rd year के जो बच्चे हैं अगर वो अभी जगह हैं कृपया तो वो मेरे से एक बार बात कर लेना इस नंबर पे, क्योंकि इन दिनों में 25 दिन छोड़ो, लास्ट अगर आपके पास में 10 दिन भी बचे हैं और 10 दिन के टाइम पे कोई अगर वीडियो देख रहा है बच्चा, तो 10 दिन में भी मैं ये मान लो कि इतना विश्वास दिला सकता हूं कि आप पास हो सकते हो, ठीक है। अगर 10 दिन भी हो आपके पास में तो कृपया मेरे पास एक बार बात कर लें। बात करने के बाद में अगर कुछ सॉल्यूशन निकलता है तो फिर मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। गलत राय बिल्कुल नहीं दी जाएगी आपको, प्रॉपर जो राय है वो दी जाएगी और जो हो सकेगा वो मैं आपके लिए करके आपको दूंगा, ठीक है। और बीएससी 3rd year वाले बच्चे स्पेशल देख लेना, क्योंकि इनका जो मैटर है वो मेरे पास थोड़ा पेड कोर्स के तौर पर है, लेकिन वो paid course as a free course he available होगा आपको, क्योंकि अपना एक एप्लीकेशन है प्ले स्टोर पे, ठीक है, BSC PRO CLASSES के नाम से ये, ठीक है, बीपी क्लासेस के नाम से लोगो दिख जाएगा आपको, बीपी क्लासेस के नाम दिखेगा। और यहाँ पे जो पीसीएम का कंप्लीट कोर्स है with notes with revision classes आपको 599 में अवेलेबल करवाया जा रहा है। लेकिन किसी को मान लो कि एक सब्जेक्ट लेना है, फिजिक्स लेनी है, Math पढ़नी है, केमिस्ट्री पढ़नी है, तो 199 में आपको कंप्लीट नोट्स, Revision classes सब कुछ अवेलेबल करवाई जा रही है, जो कि एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। और वैसे तो मेरे साथ काफी सारे बच्चे जुड़ चुके हैं, तो जो बच्चे जुड़े हुए हैं अपने साथ में वो भी अपने दोस्तों को बता सकता है, क्योंकि हेल्प कर सकता है और साथ में मेरी भी हेल्प होगी, वो तो आपको पता है कैसे होगी हेल्प, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही था। और बाकी किसी का कोई डाउट रहता है, मतलब ये मान लो कि अब ये डाउट ही डाउट चलेंगे बच्चों के, तो मैं उनको सुनूंगा जरूर, कमेंट भी कर दिया करो। तो बाकी जो बच्चे हैं जैसे शेखावाटी के हो गए, ब्रज के हो गए, मत्स्य के हो गए, उनका टाइम टेबल भी आ जाएगा जल्दी ही, ठीक है। और जैसे राजस्थान ने अब कर ही दिया है, बाकी टाइम टेबल जो शेड्यूल था कि पेपर पैटर्न का वो तो लगभग सभी ने सेम कर दिया, ब्रज का भी उतना ही आ गया पचास परसेंट समथिंग में, शेखावाटी का वही है, मत्स्य का वही है। और बाकी मैं बात नहीं कर रहा अजमेर की, बीकानेर की, इनकी बात करूंगा भी नहीं, क्योंकि चार यूनिवर्सिटी का ही मैं पढ़ाता हूं और चार की मैं बात करूंगा। बाकी कोटा भी है ऐसे तो, ठीक है, ऐसे तो बीकानेर भी है, जोधपुर भी है, अजमेर भी है, खूब उदयपुर भी है, लेकिन उनका क्या है जो अपने पास कंप्लीट मैटर अवेलेबल नहीं है, एक, एक, एक प्रोवाइड जानकारी मेरे पास नहीं मिलेगी कंप्लीट, तो फिर वो मज़ा भी नहीं आएगा, ठीक है। तो बाकी आज की वीडियो में इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।